नमस्कार भाइयों, बहनों और दोस्तों, Junglee Medicine यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दुर्लभ होती वनस्पतियों में घातकी का पौधा बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इसकी जानकारी सभी को होना चाहिए ताकि इस वनस्पति को बचाया जा सके। शायद आप इस वनस्पति को नहीं जानते होंगे, लेकिन इस वनस्पति के बिना आयुर्वेद के आसाब अरिष्ट नहीं बनाए जा सकते, क्योंकि सभी आसाब अरिष्ट में इस घातकी का उपयोग किया जाता है, जो औषधियों के गुणों को तो बढ़ाते ही हैं तथा उनको लंबे समय तक सुरक्षित भी रखते हैं। इसको एक प्रिजर्वेटिव के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है तथा घातकी के इतने सारे औषधीय फायदे हैं जिसको आज हम आपको बताने वाले हैं। हड्डियों के रोग, अल्सर, पेट के समस्त प्रकार के रोग, ग्रहणी, आईबीएस, बुखार, बवासीर जैसे अनेक अनेक लाभ आपको जानने को मिलेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिएगा, क्योंकि जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपको हमेशा काम आएगी। सबसे पहले हम आपको इसकी पहचान करा देते हैं। यह एक बहुवर्षायु झाड़ीनुमा पौधा होता है। ग्रीष्म ऋतु में इस पर इस तरह के फूल लगते हैं और ये फूल काफी गुच्छों में होते हैं और दूर से देखने पे अग्नि की तरह दिखते हैं। इस पर इस तरह के पत्ते लगते हैं जो आमने सामने की तरफ में एक लंबी कतार में होते हैं। इसके फूल स्वाद में कड़वे होने के साथ साथ कसेले भी होते हैं तथा इसकी तासीर ठंडी होती है। घातकी के पौधे को अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नाम से जाना पहचाना जाता है। अधिक जानकारी के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कीजिएगा, वहां पे हम आपको इसके काफी सारे नाम बता देंगे। हिंदी में इसको धाय के फूल, धवई, धावा, धाय, घातकी आदि नाम से जाना जाता है। संस्कृत में इसको बहुपुष्पी, धातु पुष्पी और घातकी बोलते हैं और इसका वनस्पतिक नाम है Woodfordia fruticosa. दोस्तों, आप भी हमें कमेंट करके बताइए कि आप कौन से क्षेत्र में इस वनस्पति को क्या नाम से जानते हैं। हो सकता है कि आपकी दी हुई जानकारी किसी के काम आ जाए। तो चलिए अब इसके कुछ औषधीय प्रयोग बताते हैं जिनका इस्तेमाल करके आप काफी सारी बीमारियों को दूर कर पाएंगे। इसके फूल तासीर में ठंडे होते हैं, इसलिए जो व्यक्ति पित्त की समस्याओं से परेशान है वह इसके फूलों का चूर्ण या इसके फूलों का गुलकंद सेवन करते हैं तो उनके पित्त विकार दूर होते हैं। आंखों की समस्याओं को दूर करने के लिए भी घातकी का उपयोग किया जाता है। घातकी के फूलों को पलाश के फूलों के साथ मिलाकर बारीक चूर्ण बनाकर रख लें और शहद और दूध के साथ इस चूर्ण की थोड़ी-थोड़ी मात्रा में सेवन करते हैं तो आंखों की समस्याओं से मुक्ति मिलती है। पेट में कीड़े हो जाने पर घातकी का चूर्ण तीन ग्राम की मात्रा में सुबह शाम खाली पेट ताजा पानी के साथ सेवन करते हैं तो कुछ ही दिनों में पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं। इस प्रयोग को बच्चे और बड़े दोनों कर सकते हैं। घातकी का पौधा दांतों के लिए भी बहुत लाभकारी है। इसकी दातुन करने से दांत मजबूत होते हैं तथा दांतों की समस्याएं दूर होती हैं। या फिर इसका काढ़ा बनाकर, जैसे कि इसके पत्तों को, फूलों को बराबर मात्रा में लेकर थोड़ा कूट लें और इसको एक गिलास पानी में खूब उबालें और जब पानी आधा रह जाए तो उस पानी को ठंडा करके उससे गरारे करते हैं तो दांतों की सभी प्रकार की समस्याएं दूर होती हैं। दांतों में लगा कीड़ा जिसके कारण दर्द हो रहा है वह भी दूर हो जाता है। इस काढ़े में आप थोड़ा सा सेंधा नमक मिला लीजिएगा, जिससे आपको और भी अच्छा लाभ होगा।
जो नवजात शिशु होते हैं, जब उनके दांत निकलते हैं तो काफी सारी समस्याएं होती हैं। दांत निकलते समय मसूड़ों में दर्द होता है और कभी-कभी इस कारण से बच्चों को दस्त भी लगने लगते हैं। तो ऐसी समस्याओं से बचने के लिए आंवले का चूर्ण, पीपली का चूर्ण और धातकी के फूलों का चूर्ण, इन तीनों को बराबर मात्रा में लेकर बिल्कुल महीन बारीक चूर्ण कर लें और एक एक ग्राम की मात्रा में शहद मिलाकर सुबह शाम बच्चों के मसूड़ों पर हल्के हाथों से मालिश कर दें। ऐसा करने से बच्चों के दांत बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं और बाकी समस्याएं भी दूर होती हैं। यह बिल्कुल ही सुरक्षित है और इससे किसी प्रकार का साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। दस्तों की समस्याओं में भी घातकी के फूलों का चूर्ण शहद के साथ खिलाने से या फिर एक गिलास छाछ में एक चम्मच चूर्ण डालकर उसका सेवन करते हैं तो दस्तों की समस्या और पेचिश में बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलता है। ग्रहणी रोग में भी इसके फूल बहुत ही लाभकारी होते हैं। जिन व्यक्तियों को बार बार शौच जाना पड़ता है, जिनकी पाचन शक्ति कमजोर हो गई है, वह भी घातकी का सेवन करके लाभ ले सकते हैं। इसके फूलों के साथ सौंठ, मोरचन और अजमोदा को मिलाकर सेवन करना चाहिए। जब पाचन खराब होता है, कब्ज की समस्या होती है तो बवासीर रोग हो जाता है और घातकी के फूल खूनी बवासीर में बहुत ही अच्छा फायदा पहुंचाते हैं। घातकी के फूलों का चूर्ण एक से दो ग्राम शहद में मिलाकर दिन में दो बार सेवन करने से बहुत ही अच्छे लाभ मिलते हैं और व्यक्ति का रोग जल्दी ठीक होने लगता है। अल्सर की समस्या हो या फिर आंतों में किसी प्रकार का विकार हो जाता है तो वहाँ पर घातकी के फूलों का लोदर की छाल के साथ उपयोग करना चाहिए। महिलाओं में होने वाले श्वेत प्रदर में इसके फूलों का चूर्ण मिश्री या शहद के साथ खाने से श्वेत प्रदर की समस्या कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है। घातकी के फूलों में हड्डियों को जोड़ने वाले काफी सारे औषधीय गुण होते हैं तथा भरपूर मात्रा में कैल्शियम भी पाया जाता है, जो टूटी हुई हड्डियों को जल्दी जोड़ता है एवं हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है। इसके पत्ते और फूलों को पीसकर यदि लेप किया जाए तो टूटी हुई हड्डी जल्दी जुड़ने लगती है। कुष्ठ रोग पर इसके पत्तों को पीसकर लेप करने से लाभ मिलता है। यदि मधुमेह की समस्या है और घातकी से उसको दूर करना चाहते हैं तो इसके लिए घातकी के फूल, पठानी लोध्र और चंदन, इन सभी को समान मात्रा में लेकर पीसकर बारीक पाउडर बनाकर रख लें और दो से तीन ग्राम की मात्रा में सुबह शाम पानी के साथ सेवन करने से डायबिटीज की समस्या धीरे धीरे ठीक होने लगती है। तो देखा आपने इस घातकी के कितने सारे औषधीय फायदे हैं। इसका किसी भी प्रकार से उपयोग करने से पहले अपने वैद्य की सलाह ले लेनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी जानकारी के अभाव में व्यक्ति गलत तरीके से इस्तेमाल कर लेता है, जिससे उसको नुकसान भी हो सकते हैं। तो आशा करते हैं आज की जानकारी आपके लिए लाभकारी रहेगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपका कोई सवाल या विचार है या फिर आप इस वनस्पति के बारे में कोई जानकारी देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपको फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में। नमस्कार।